हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में संक्षेपण से प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पूर्वी परिप्रेक्ष्य से सामाजिक पद की अंतर्ग्रस्तता वाले कौन से निम्नलिखित तत्व संक्षेपण के निर्धारण हैं? ए है नेतृत्व का अभाव, यह गलत है। बी है अहम केंद्रित व्यक्तिवाद, यह भी गलत। सी है भूमिका, यह सही है। हैसियत, यह भी सही है। आई है शक्ति। इस आधार पर हमारा डी आंसर है वह सही हो जाएगा। पूर्वी परिप्रेक्ष्य में सामाजिक पद के अंतर्ग्रहता वाले भूमिका, हैसियत तथा शक्ति तत्व संक्षेपण का निर्धारण है। सामाजिक पद की स्थिति विश्वसनीयता और वैधता का एक संकेत संकलन है और यह गंभीरता से प्रभावित करता है कि किसी दूसरे के साथ कैसे संवाद करता है। दर्शकों के मूल्यांकन में शामिल प्रमुख तत्व के शीर्षक प्रतिष्ठा किस हद तक संचालन करने के उद्देश्यों और उद्देश्यों की पहचान कर सकता है, यह इसमें शामिल है। तेईस में आ चुका है। फिर अगला है संचार का कौन सा प्रकार है जिसको होवर्ड रिनगोल्ड ने एक रक्तहीन प्रौद्योगिकी कृत्य के रूप में कहा। इंटरनेट संचार को हॉवर्ड रिनगोल्ड एक अमेरिकी लेखक हैं जो आभासी दुनिया और इंटरनेट मोबाइल टेलीफोन के विकास में विशेष रूप से प्रभावशाली थे। होवर्ड रिनगोल्ड ने इंटरनेट संचार को एक रक्तहीन प्रौद्योगिकी कृत्य के रूप में कहा। संक्षेपण के अन्योन्याश्रयात्मक प्रतिरूप मॉडल हैं। ए है यह नव मीडिया के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है, सही। बी है प्रतिपुष्टि चक्रीय ढंग से वृत्त की जाती हैं, गलत। सी है यह अनुभव क्षेत्र की अवधारणा से संबंधित है, सही। यह मॉडल अभिसरण मॉडल के रूप में भी जाना जाता है, यह भी सही है। इसमें संक्षेपण सदैव दो परिचित व्यक्ति के मध्य होता है, तो यह गलत हो जाएगा। इस आधार पर हमारा ए, सी और डी आंसर यह सही हो जाएगा, जो कि सी ऑप्शन में है। अगला है संक्षेपण के लिए भाषा निम्नलिखित में से किसका एक उत्पादक परिणाम है? तो यह दैनंदिन जीवन का एक परिणाम है। संक्षेपण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा दो या दो से अधिक लोगों, विचारों, तथ्यों, भावनाओं व प्रभाव आदि के इस करते हैं कि सभी लोग प्राप्त संदेश को समझ जाते हैं। संक्षेपण में संदेश को समझ जाता है। संक्षेपण में संदेश देने वाले तथा संदेश ग्रहण करने वालों के मध्य संदेश के माध्यम से समन्वय स्थापित किया जाता है। अगला है, अगला प्रश्न है, टकरावों के समाधान करने के लिए एक समूह के भीतर अधिक से अधिक अनौपचारिक आदान प्रदान का उदाहरण है। तो यह उदाहरण शैक्षिक संक्षेपण का हो जाएगा। फिर अगला है, सूची मिलान है। यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, यहाँ देख सकते हो। संक्षेपण के एक प्रकार, एक तरफ संक्षेपण के प्रकार हैं, दूसरी तरफ उसकी विशेषता है। तो सीधा संक्षेपण हो जाएगा ऊपर से नीचे, क्षैतिज संक्षेपण होगा अभिविन्यास अपवाह और वृत्ति संक्षेपण का आएगा अभिनियत प्रतिपुष्टि फीडबैक और क्रियात्मक परक का अंत व्यक्तित्व आएगा। सीधा संक्षेपण ऊपर से नीचे, क्षैतिज संक्षेपण अभिविन्यास के अपवाह, वृत्ति संक्षेपण अभिविन्यास प्रतिपुष्टि क्रिया पर संक्षेपण अंतर्वैयक्तिक। फिर अगला प्रश्न है सूची निर्माण। मौन प्रार्थना, मौन प्रार्थना का आएगा अंतर्वैयक्तिक संक्षेपण। शिक्षक के व्यवहार विद्यार्थी के संवाद कर रहा यह आएगा समूह संक्षेपण। और एक कंपनी की सीईओ अपने अधीनों को एक परिपत्र जारी करता है तो यह लंबी संक्षेपण होगा। किसी संगठन के लिए कर्मचारी के बीच अफवाह फैलाना यह संक्षेपण होगा। इस आधार पर बी आंसर है वह सही हो जाएगा। अगला है संदेश प्रक्रिया के चरण के क्रम की पहचान कीजिए। तो सबसे पहले आ जाएगा आबोधन, उसके बाद समझना, फिर चयन, उसके बाद अभिनिर्णीकरण, फिर क्रिया। इस आधार पर डी आंसर है वह सही होगा। यह प्रश्न जून 2020 में पूछा गया था। अगला है सूची मिलान एक और एक के बीच, यह संक्षेपण विधि है। यह आ जाएगा अंतर्वैश्विक संक्षेपण। एक और कई के बीच यह आ जाएगा जन संक्षेपण की विशेषता। कई और कई के बीच यह आ जाएगा नेटवर्क संव्यवहारात्मक संक्षेपण। एक और किसी नहीं, यह अंतरा वैश्विक संक्षेपण आएगा। इस आधार पर हमारा आंसर है वह सही होगा।
अगला है संक्षेपण मीडिया के अभियुक्त का कालक्रम है। तो सबसे पहले आ जाएगा समाचार पत्र, उसके बाद फिल्म, फिर रेडियो, उसके बाद टेलीविजन, फिर लास्ट में इंटरनेट। इस आधार पर बी आंसर है वह सही हो जाएगा। यह प्रश्न 2020 जून में आया था। अगला है डिकोडिंग के पश्चात संक्षेपण प्रक्रिया का सही क्रम की पहचान कीजिए। तो संक्षेपण की सही क्रम है फीडबैक, वातावरण, संदर्भ और व्याख्या। इस आधार पर बी डी आंसर है वह सही हो जाएगा। संक्षेपण के सही क्रम है, सभी क्रम को देखो तो उसके बाद संदेश, फिर चैनल, उसके बाद प्राप्तकर्ता, फीडबैक, फिर वातावरण, संदर्भ, फिर व्याख्यात हस्तक्षेप आता है। अगला है एक उत्तम लिखित संक्षेपण में खाली स्थान होगा। तो एक उत्तम लिखित संक्षेपण में प्रत्याशित प्रयोजना होगा। फिर अगला प्रश्न है सूची में मिलान गैर मौखिक संक्षेपण कहा जाएगा, व्यक्ति संक्षेपण के अधिक स्थान। उसके बाद श्रवण, श्रवण का आएगा, संदेश का आभार सहायक होता है। तदनुभूति वार्तालाप का आएगा, दूसरों के दृष्टिकोण वस्तुओं को देखना। संक्षेपण द्वारा प्रतिलंब प्रबंध का आएगा, किसी व्यक्ति के स्वयं के आत्मविश्वास को प्रदर्शित करना। इस आधार पर बी आंसर है वह सही होगा। फिर अगला है संक्षेपण का रैखिक प्रतिमान अनुक्रम है। यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। यहाँ यहाँ इसका सही अनुक्रम है संकेतन, संदेश, माध्यम, शोर और विकेतन। इस आधार पर यह सी आंसर है वह सही होगा। अगला है संदेश को प्रेषित करने के लिए प्रयुक्त किए गए संक्षेपण उद्दीपित को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको कुट नाम के से जाना जाता है। अगला प्रश्न है सूची मिलान शारीरिक संक्षेपण बाधाएं और विवरण है। सबसे पहले शारीरिक बाधा, शारीरिक बाधा का आएगा अश्रव्य आवाज। उसके बाद मनोवैज्ञानिक बाधा में आएगा पूर्व प्रवृत्त धारणाएं। भाषा संबंधी बाधा में आएगा अलग अलग समाज संस्कृति भाषा में आ जाएगा रूढ़िवादी धारणाएं। संक्षेपण की प्रक्रिया में जब प्रदान जब प्रदाता और आदाता संदेश भेजने को प्राप्त करने के संदर्भ में अपनी भूमिकाओं को अदली बदली करते हैं तो उसे कहा जाता है। इसको संव्यवहारात्मक प्रतिरूप कहा जाता है। संक्षेपण प्रक्रिया में जब प्रदाता और दाता संदेश भेजने और प्राप्त करने के संदर्भ में अपनी भूमिका का अदला बदली करते हैं तो इसे संक्षेपण संव्यवहारात्मक प्रतिरूप कहलाता है, जो यह दर्शाता है कि संक्षेपण पूरा हुआ है। सामान्यतः यह प्रतिरूप संक्षेपण का आदान प्रदान रूप है, जिसमें संक्षेपण दोनों तरफ से होता है। फिर है नीचे दिए गए संक्षेपण संबंधित सही क्रम की पहचान कीजिए। तो इसका सही क्रम हो जाएगा सबसे पहले जोखिम, सूचना, प्रोत्साहन, व्यवहार और परिवर्तन। अगला है स्थानीय और सामने संचार को क्या कहा जाता है? स्थानीय सामाजिक एकीकरण संचार कहा जाता है। अगला है कक्षा में निम्नलिखित में से किससे कारण प्रतिपुष्टि विलंब हो सकता है? तो यह शब्दावली शोर के कारण प्रतिपुष्टि है वह कक्षा संचार में विलंबित हो सकता है। अगला है संचार की भाषा का गठन है। संचार की भाषा का गठन है वह सामाजिक संचार है। सामाजिक संचार में संचार की भाषा का गठन होता है क्योंकि व्यक्ति जन्म जन्मांतर तक संक्षेपण की जिस क्रिया का भी अनुसरण करता है वह उसे उसे ही न किसी समाज से प्राप्त होता है। अगला है कक्षा के अंतर्गत गुणात्मक संक्षेपण है। कक्षा के अंतर्गत गुणात्मक संक्षेपण वह अंतर्निहित संक्षेपण हो जाएगा। कक्षा के अंतर्गत अंतर्निहित संक्षेपण गुणात्मक संक्षेपण होता है। एक संक्षेपण किसी प्रक्रिया में जितना निहितार्थ संक्षेपण होता है वह उतना ही गुणात्मक संक्षेपण। अगला है एक अच्छे संक्षेपणकर्ता को निम्नलिखित में से किस में से किस सिद्धांत का अनुकरण करता है? तो यह उसे संगठित करना चाहिए सही, उसे दृश्य सामग्री का उपयोग से बचना चाहिए यह गलत है, उसे अधिनायकवादी होना चाहिए यह भी गलत है, उसे माध्यम से समन्वय स्थापित करना चाहिए यह सही है, उसे कहानी कहने की विद्या के वर्तना होना चाहिए यह भी सही है। इस आधार पर एक, चार और पाँच सही है जो कि डी आंसर में है। अगला है संक्षेपण के संज्ञानात्मक क्षेत्र निम्नलिखित में से किससे बाधित मामले में शामिल हैं? तो यह ज्ञान के मामले में शामिल हैं, जबकि संवेग भ्रांति और प्रलयवाद के संबंधित मामले में शामिल हैं। आज के लिए बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.